नमस्कार। प्रादेशिक समाचार एकांश भोपाल से प्रस्तुत है प्रादेशिक समाचार दर्शन। इस कार्यक्रम के जरिए हम आपको पिछले एक सप्ताह में प्रदेश भर में हुए महत्वपूर्ण कार्यक्रमों की जानकारी देते हैं। आइए इस अंक की शुरुआत करते हैं। उमरिया जिले में इन दिनों ग्रामीण क्षेत्रों में वनोपज संग्रहण का काम तेजी से किया जा रहा है। वनोपज यहाँ के आदिवासियों की आय का प्रमुख स्रोत होने के कारण वे पूरी तरह से इस काम में जुटे रहते हैं और अधिक जानकारी दे रहे हैं हमारे उमरिया संवाददाता।
आदिवासी बाहुल उमरिया जिले में इन दिनों ग्रामीण क्षेत्रों में वहां के अधिकांश रहवासी, जिनमें बहुसंख्यक आदिवासी जाति के लोग हैं, वे वनोपज संग्रहण का कार्य कर रहे हैं। इनमें महुआ फूल, तेंदू पत्ता, डोरी, चार, चिरौंजी के अलावा अन्य वनोपज भी शामिल हैं। गांव से लगे जंगलों में सुबह से पहले बसने का काम ये अपने परिवार के सदस्यों के साथ करते हैं और दोपहर होते अपने घरों को वापस लौट जाते हैं। इनके द्वारा संग्रहित की गई वनोपज को परिवार के अन्य सदस्य व्यवस्थित कराने में पूरा सहयोग करते हैं। वनोपज संग्रहण की गई सामग्री से अच्छी खासी आय होने के कारण परिवार का प्रत्येक सदस्य गर्मी के इस मौसम का बेसब्री से इंतजार करने के साथ संग्रहण करने हेतु तैयारी भी करता है। वनोपज संग्रहण को विक्रय करके प्राप्त होने वाली आय से परिवार की हर जरूरत को पूरा करने के साथ वैवाहिक कार्यक्रमों को भी संपन्न घरों में कराया जाता है। वनोपज का विक्रय पूर्व में अड़तियों के दुकान बाजार में जाकर किया जाता था, परंतु अब मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री के आदेश से सहजता से उमरिया जिले के तीनों ब्लॉक करकेली, मानपुर और पाली के प्रमुख गांव में वनोपज सहकारी समितियों द्वारा शासन द्वारा निर्धारित कीमत में वनोपज क्रय करने से संग्राहकों को काफ़ी सुविधा हो गई है। आदिवासी वनोपज के उत्पादन से पूर्व अपने जीवन को खुशहाल बनाने और अच्छी आय प्राप्त होने के लिए वन देवी की पूजा करके उनसे प्रार्थना भी करते हैं कि इस वर्ष उन्हें अच्छी वनोपज मिले, जिससे वे अपने परिवार का भरण पोषण अच्छे तरीके से कर सकें। प्रादेशिक समाचार दर्शन के लिए उमरिया से मैं संतोष गुप्ता।
सीधी जिले में प्रधानमंत्री आवास योजना प्रगतिरत है। शहरी और ग्रामीण क्षेत्रों में लगातार आवास बनाए जा रहे हैं और बेघर लोगों को पक्के मकान दिए जा रहे हैं। जिले के दूरस्थ वनांचल क्षेत्र कुशमी के वनवासियों के लिए प्रधानमंत्री आवास योजना वरदान साबित हो रही है। कारण कि ये क्षेत्र नदी नालों और जंगलों से आच्छादित है। और अधिक जानकारी दे रहे हैं हमारे सीधी संवाददाता।
जिला पंचायत सीधी के सीईओ आईएएस अधिकारी राहुल नामदेव धोटे ने जनपद पंचायत रामपुर नैकिन, सीधी, मझौली, कुसमी और सिहावल से सीधा संबंध स्थापित कर सरकार की इस महत्वाकांक्षी योजना के क्रियान्वयन के लिए कड़े निर्देश जारी किए गए हैं। बात करें प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण 2021-22 की तो पाँचों जनपदों को मिलाकर 18,703 आवासों का लक्ष्य रखा गया था, जिसमें से 18,160 आवास स्वीकृत हुए हैं। जनपद के आंकड़ों पर गौर करें तो 17,886 हितग्राहियों को प्रथम किस्त, जबकि बारह हजार एक सौ अंठानवे को द्वितीय किस्त, वहीं चार हजार दो सौ पैंसठ हितग्राहियों को तृतीय किस्त दी जा चुकी है। प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत दो हजार तीन सौ छाछठ आवास पूर्ण हो चुके हैं, शेष आवास प्रगतिरत हैं। सीधी जिले में पिछले सत्र नवनिर्मित आवासों के हितग्राही विधिवत पूजा अर्चना कर अपने अपने आवासों में आवासरत हो चुके हैं। एक साथ करीब बीस हजार घरों का गृह प्रवेश जिला प्रशासन द्वारा कराया जा चुका है। सभी ब्लॉकों को मिलाकर करीब बीस हजार परिवारों को नए घर की सौगात मिली थी। सभी जनपदों में जनपद मुख्यालयों पर गृह प्रवेश कार्यक्रम का आयोजन किया गया। जिले के अटल ऑडिटोरियम हॉल में आयोजित गृह प्रवेशम कार्यक्रम का आयोजन भी किया गया था। बता दें कि प्रधानमंत्री आवास योजना के लक्ष्य अनुरूप क्रियान्वयन के मामले में जनपद पंचायत सीधी के सीईओ राजीव मिश्र हितग्राहियों से सीधा संबंध स्थापित कर समय सीमा पर निर्माण कराए जाने को लेकर प्रयासरत हैं। समझा जाता है कि आवंटित लक्ष्य को देखते हुए जून के पहले सभी आवास निर्माण पूर्ण कर लिए जाएंगे। प्रादेशिक समाचार दर्शन के लिए सीधी से मैं सचिंद्र मिश्र।
टीकमगढ़ जिले में ग्रामीण क्षेत्र के लोगों को अपने घर का मालिकाना हक स्वामित्व योजना के तहत जल्द मिलेगा। इसी पर विस्तार से जानकारी दे रहे हैं हमारे संवाददाता।
इसके लिए दिल्ली से आई सर्वे टीम द्वारा राजस्व विभाग के सहयोग से जिले के गांव का सर्वे किया जा रहा है, जो अब अंतिम चरण में पहुंच गया है। इसका मुख्य उद्देश्य ग्रामीण क्षेत्रों में आबादी की भूमि गृह स्वामियों के लिए संपत्ति कार्ड के रूप में अधिकारों का रिकॉर्ड प्रदान करना है। इससे उन्हें मालिकाना हक मिल जाएगा और वे ऋण सहित अन्य वित्तीय सेवाओं के लिए ग्रामीण आवासीय संपत्तियों के मुद्रीकरण की सुविधा ले सकेंगे। गौरतलब है कि पहले गांव के मकान स्वामित्व रिकॉर्ड में दर्ज नहीं होते थे, लेकिन अब मालिकाना हक मिलने से गांव की आबादी, मकानों के लिए रास्ते और नालियों के विवाद कम होंगे। वहीं नगर पालिका की तर्ज पर गांव में विकास के लिए पक्के रास्ते, नाली व दूषित पानी से मुक्ति के लिए जल निगम के तहत टंकी निर्माण कर।
पाइपलाइन से पानी सप्लाई व गाँव की जनसंख्या के हिसाब से गाँव में शहरी मॉडल की तर्ज पर विकास किया जाएगा। भू अभिलेख अधिकारी एम एल जैन बताते हैं कि स्वामित्व योजना में ड्रोन कैमरा की मदद से जिले भर में छह सौ गाँव का सर्वे किया जाना है। इसमें अभी तक 340 गाँव का सर्वे कर लिया गया है। शेष बचे गाँव का पाँच माह के अंदर सर्वे का काम पूरा कर लिया जाएगा। इसके बाद संबंधित ग्रामीणों को आवश्यक दस्तावेज दिए जाएँगे। प्रादेशिक समाचार दर्शन के लिए टीकमगढ़ से भवन जैन।
अंग्रेजों के खिलाफ प्रथम स्वतंत्रता आंदोलन की लड़ाई लड़ने वाले सन अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के शहीद तात्या टोपे की याद में उनके बलिदान दिवस पर शिवपुरी में दो दिवसीय शहीद मेले का आयोजन किया गया। इस दौरान शहीद तात्या टोपे को श्रद्धांजलि देने के साथ साथ देशभक्ति पर आधारित कई कार्यक्रम आयोजित किए गए। अधिक जानकारी के साथ जुड़ गए हैं हमारे शिवपुरी संवाददाता।
शहीद तात्या टोपे के बलिदान स्थल पर कलेक्टर अक्षय कुमार सिंह, पुलिस अधीक्षक राजेश सिंह चंदेल, मध्य प्रदेश पाठ्य पुस्तक निगम के उपाध्यक्ष प्रहलाद भारती सहित अन्य गणमान्य लोगों ने तात्या टोपे को याद करते हुए पुष्पांजलि अर्पित की। इस शहीद मेले में दो दिन तक मध्य प्रदेश के संस्कृति विभाग, स्वराज संस्थान संचालनालय व जिला प्रशासन के द्वारा अमर शहीद तात्या टोपे के बलिदान दिवस पर विभिन्न कार्यक्रम आयोजित किए गए। तात्या टोपे को याद करते हुए यहाँ पर प्रतिमा स्थल पर शहीदों को याद करते हुए एक प्रदर्शनी भी लगाई गई। इस प्रदर्शनी में स्वतंत्रता आंदोलन को याद करते हुए अमर शहीदों व तात्या टोपे से जुड़ा साहित्य व जानकारियाँ रखी गईं। सैनिकों से संबंधित अस्त्र शस्त्र की प्रदर्शनी सीआरपीएफ, आईटीबीपी और एसएएफ अठारहवीं बटालियन के द्वारा समन्वय से लगाई गई। गौरतलब है कि 18 अप्रैल अठारह सौ उनसठ को शिवपुरी में ही तात्या टोपे को अंग्रेजों ने फांसी दी थी। तात्या टोपे ने प्रथम स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान अपने गुरिल्ला युद्ध से अंग्रेजों के छक्के छुड़ा दिए थे। बाद में अंग्रेजों ने तात्या टोपे को धोखे से पकड़ शिवपुरी में उन्हें फांसी दी थी। शिवपुरी में तात्या टोपे का बलिदान स्थल है। यहाँ पर हर साल शहीद मेला आयोजित होता है। शिवपुरी से प्रादेशिक समाचार दर्शन के लिए रंजीत गुप्ता।
और अब रुक करेंगे शहडोल का, जहाँ से हमारे संवाददाता बता रहे हैं हाथियों की वजह से हो रहे नुकसान के बारे में।
हाल ही में हाथियों के हमले में अब तक पाँच लोगों की मौत हो चुकी है और लाखों रुपए की संपत्ति और फसल का नुकसान हुआ है। जयसिंहनगर और बांधवगढ़ नेशनल पार्क से लगे गाँवों में नौ हाथियों का दल डेरा जमाए हुए है। वहीं बुढ़ार के सारंगपुर क्षेत्र और अनूपपुर जिले की सीमा से लगे गाँव में तीन हाथियों का दल फसलों को लगातार नुकसान पहुँचा रहे हैं। सीसीएफ पी के वर्मा ने बताया कि हाथियों से लोगों को बचाने के लिए पुलिस, जिला प्रशासन और एनजीओ की मदद ली जा रही है। दोनों ही सीमाओं में वन विभाग के एक सैकड़ा से अधिक लोग तैनात किए गए हैं। ग्रामीणों को जागरूक करने के साथ जरूरी होने पर लोगों को हटाया जा रहा है। हाथियों की वजह से वन विभाग का फायर सेफ्टी अभियान और वन संपदाओं के संग्रहण का काम प्रभावित हुआ है। हाथियों को न तो खदेड़ा जा सकता है और न ही रोका जा सकता है, इसलिए निगरानी पर जोर दिया जा रहा है। प्रादेशिक समाचार दर्शन के लिए शहडोल से मैं अरविंद पांडे।
आज से पंचकोशी यात्रा शुरू हो रही है। अधिक जानकारी हमारे उज्जैन संवाददाता से।
मानव कल्याण के निहितार्थ चौरासी महादेव की परिक्रमा की पंचकोशी यात्रा 118 किलोमीटर की होती है और यह यात्रा इस वर्ष वैशाख कृष्ण दशमी 25 अप्रैल से अधिकृत रूप से प्रारंभ हो गई है। हालाँकि कुछ यात्री इसे दो दिन पूर्व ही प्रारंभ कर चुके हैं। यात्रा का अधिकृत रूप से समापन 29 अप्रैल को होगा और इस यात्रा के यात्रियों को किसी प्रकार की असुविधा न हो, इसके लिए जिला प्रशासन ने समस्त आवश्यक संसाधन यात्रा के 118 किलोमीटर के मार्ग पर पड़ाव स्थलों पर उपलब्ध करवाए हैं। पेयजल उपलब्धता, ठंडा पेय पदार्थ, चिकित्सकीय सहायता, सुरक्षात्मक दृष्टि की से पुलिस व्यवस्था और स्वास्थ्यगत समस्या उत्पन्न न हो, इसलिए चिकित्सकीय सहायता भी पड़ाव स्थलों पर उपलब्ध करवाई गई है। जिला प्रशासन ने यात्रा प्रारंभ होने से पूर्व ही यात्रा के 118 किलोमीटर के मार्ग पर सभी आवश्यक संसाधन उपलब्ध करवाए जाने के निर्देश जारी कर दिए थे। यात्रा मार्ग पर ग्राम पंचायतों और ग्रामीणों के साथ साथ स्वयंसेवी संगठनों के द्वारा भी यात्रियों को भोजन सामग्री आदि उपलब्ध करवाई जाती है। यह यात्रा बीते दो वर्षों में कोविड के चलते नहीं हो पाई थी। इस वर्ष यह यात्रा पुनः प्रारंभ हुई है। प्रादेशिक समाचार दर्शन के लिए उज्जैन से हेमेंद्र नाथ तिवारी।
यूँ तो सभी ने सफर किया होगा और ऊँची नीची घुमावदार सकरी चौड़ी सड़कों का मजा लिया होगा, लेकिन क्या आपको पता है कि देश के एक हिस्से में ऐसा हाईवे भी है जो कि साउंड प्रूफ है। आज हमारे संवाददाता आपको बताने जा रहे हैं मध्य प्रदेश के सिवनी जिले में बने देश के पहले साउंड प्रूफ हाईवे के बारे में।
सिवनी जिले में देश का पहला भव्य साउंड प्रूफ हाईवे बनकर तैयार हो चुका है। देश में इसके पहले कहीं भी साउंड प्रूफ हाईवे नहीं बना है। सिवनी होते हुए नागपुर की तरफ जाने वाले नेशनल हाईवे नंबर 44 की 29 किलोमीटर लंबी सड़क को साउंड प्रूफ बनाया गया है। यह हाईवे तकनीक और इंजीनियरिंग की शानदार मिसाल है। एक ओर जहाँ शानदार चमचमाती सड़क गाड़ियों की आवाजाही के लिए है, तो वहीं हाईवे के नीचे जंगली जानवरों के गुजरने के लिए एनिमल अंडरपास है। गौरतलब है कि इस हाईवे का 29 किलोमीटर का हिस्सा पेंच टाइगर रिजर्व के बफर जोन इलाके से होकर गुजरता है। यहाँ से जंगली जानवरों की आवाजाही है। पहले हाईवे से गुजरने के दौरान जानवरों के साथ साथ लोगों को भी खतरा रहता था। ऐसे में जानवरों की सुरक्षा और उनकी सुविधा का ख्याल रखते हुए साउंड प्रूफ हाईवे का निर्माण किया गया है, ताकि जंगली जानवरों को कोई परेशानी ना हो। हाईवे पर चलने वाली गाड़ियों की आवाज़ और लाइट वन्य जीवों को डिस्टर्ब ना करे, इसके लिए फोर लेन सड़क के दोनों किनारों पर साउंड बैरियर और हेडलाइट रिड्यूसर लगाकर चार मीटर ऊँची साउंड प्रूफ दीवार खड़ी की गई है। 960 करोड़ की लागत से बना यह हाईवे सभी के लिए कौतूहल का केंद्र तो बना ही है, साथ ही सेल्फी पॉइंट भी बनता जा रहा है। प्रादेशिक समाचार दर्शन के लिए सिवनी से मैं फिरोज पंडित।
Pradeshik समाचार दर्शन के इस अंक में आज के लिए इतना ही। अगले सोमवार फिर आपसे मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार। आलेख और वाचन स्वर संयुक्ता बनर्जी, प्रस्तुति प्रादेशिक समाचार एकांश भोपाल।